आज मैं आई हूँ अमेरिकर नगर जिला के धामपत्ती में जो रामपूर जिले के रहने वाले दिर्साथ भाई हैं और यहां पर कई महीनों से जो फटे पुराने कपड़े होते हैं उसका चगाई बनाते हैं तो आईए हम इन भीया से जानते हैं कि इसकी खासियत क्या होती है अब पनाते हूए है यहां पर जो है जैसे कि आप कितना साल हो गए यह बनाते हुए इसे तो तो तुम बनाते हुए तो आटारू मित साल हुगए आपने कहा सीखा था बनाने के। यह हमारे घर भी होता था, हम्हारी अम्माप बेध्यों यह ही काम करते हमें me जो आप दर्य बनाते हैं तो यह कौन-कौन से मौसव में इसका इस्तिमाल कर सकते हैं या हमेसा विशा सकते हैं Making जो बनाते हैं यह जो तात लगता है इसमें किस चीज करेता है जो धागे लगते हैं यह तो यह तो उसका होता है कि अफिज क्या जो बोड़े हैं ऑग लायवन एक डरी कितने साल तक चल जाते होंगे लगल कर दियता अपने उपर रखने के उपर वार कि एक महीरें चल सकते हैं यह जो इसकी खाश्यात अच्छी है इसे और ने उठाने से कहीं बीजने अच्छा जो है और अच्या पुराने कपड़ा रहता है अपना सबकुछ ईश्च आपने कभी वनवाया था आम बनवाया था अब भी भी बनवाने के लिए हैं हमारे गामध्य बनाते थे वहाँ पर बनावाय पांसे दरी जो चह रहें हैं यहाँ पर बनवाले है तो जैसे कि इनके जो साल तर्लफ चल जाती जो मार्केट से आप लोग ले आते हैं वो जादा अच्छा होता है ये वाला तो सही बाटे ये ठीक बाँ जनू लाइती हुना ठीक बाँ पुसाइगा ने जनू लेती बहुत आराम बाएता है छूने से मतलब एक तुम कप्ड़े कहां ही रहता है देखा गम सही बाँ कड़ा आप अधिक जैसे की जो नगरा होते हैं कौन वा मतलब सारी के सूट रूत के को जान लें यह जाते हैं यह जो प्रें का धरी होता है हमने कई घरो में देखा है कि यहां पर इस्तेमाल करने के लिए भी लोग कर रहे हैं और उनका कहना भी है कि यह जो होता है बहुत मुलायम है और बिछाने में बड़ा आराम देता है क्योंकि अभी जो वो ठंडी का मौसम चल रहा है इसे बिछाते हैं तो एक कंबल की तरह काम करता है जो गाउं में फटे पुराने कपड़े हैं उसे दे कर लो अपने घरों में चटाई का उपयोग कर रहे हैं और फुसन भी बनाते ह सकता है खबर लहरिया आपकी खबर आपकी भासा